चलिए मैं आपको जो आज केजरीवाल जी को जमानत हुई, क्लास बाद में शुरू करेंगे, पहले इस कानूनी पहलू को, क्योंकि इसमें Cr.P.C इन्वॉल्व है, इसमें मनी लॉन्ड्रिंग का कानून इन्वॉल्व है, इसलिए इसमें आईपीसी इन्वॉल्व है। तीन कानूनों को मिलाकर सबसे खास बात ये है कि आप जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं और ये जो मामला है ये नीचे वाले लोअर कोर्ट का भी है। लोअर कोर्ट मतलब ACMM ने इसका निस्तारण किया है और उसकी अपील भी लेकर गए। सवाल ये पैदा होता है कि अगर इसमें, इस केस में जमानत मिल गई है, यानी कि ED के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जमानत मिल गई है, तो फिर क्या आवश्यकता पड़ गई कि आप या जो, जो अभियुक्त है, अभियुक्त सेशन कोर्ट में तुरंत रिवीजन में गया उस ऑर्डर के खिलाफ, रिवीजन कोर्ट ने उसको डिक्लाइन कर दिया, वापस उसी कोर्ट में भेज दिया, तो जमानत मिल गई थी तो भैया आराम से लड़ लेते। लेकिन सत्यता कुछ और है और इसमें जो सत्यता है उसको समझने की कोशिश हम लोग करेंगे। सत्यता इसमें यह है कि ED को अधिकार है कि किसी भी मामले में वो नोटिस करके किसी से पूछताछ कर सकती है। अब ED है क्या? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है, इसमें किसी कंप्लेंट की आवश्यकता नहीं है। कंप्लेंट आ जाए तो अच्छा है, कंप्लेंट अगर नहीं आई तो भी, क्योंकि prevention of money laundering act के तहत, धन शोधन प्रतिषेध अधिनियम के तहत धन शोधन, गलत तरीके से कमाए हुए धन को रोकना, ये ED का काम है। और अगर कहीं गलत तरीके से किसी धन को शोधित कर दिया गया हो, कोई अवैध धन लिया गया हो, कोई अवैध गतिविधि से धन पैदा किया गया हो, लीगल तरीके से पैसा पैदा नहीं किया गया है, करप्शन से पैसा पैदा किया गया है या निकाला गया है, तो ऐसे सभी मामलों में जहां करप्शन का पैसा है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत उसमें कार्रवाई होगी कि भाई आपने करप्शन किया, आपने सरकारी लोक पदों पर रहते हुए करप्ट काम किया। लेकिन धन अगर शोधित कर दिया, आय से अधिक संपत्ति हो गई या फिर आपने गलत तरीके से धन लाए हैं कहीं से, तो आपको जवाब देना पड़ेगा। जैसे आप इनकम टैक्स के मामले में अगर क्लैरिफिकेशन नहीं दे पाते हैं तो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जवाब देना पड़ता है। आप अगर, अ, किसी और कानून के तहत किसी और अथॉरिटी को नहीं कर पाते हैं, वो शो कॉज नोटिस करता है, उसको जवाब देना पड़ता है। वैसे ही अगर आपके पास अवैध धन है तो फिर आपको जवाब देना पड़ेगा ED को। ED को अधिकार है कि वो सम्मन करके या नोटिस करके आपको बुलाएगा और उसने जो डेटा कलेक्ट करके रखा होगा या उसके पास जो भी बेसिक इंफॉर्मेशन होगी उस पर आपसे बात करेगा।
इसके लिए किसी एफआईआर की ज़रूरत नहीं होती, इसके लिए किसी मुकदमे की ज़रूरत नहीं होती। ये काम है ED का कि वो आपको सम्मन करके बुलाएगा। और prevention of money laundering act के में ये प्रावधान है, मतलब उसमें ऑलरेडी ये व्यवस्था दे रखी है कि अगर आपको ED बुलाती है तो फिर आपको आना पड़ेगा। आप ED के द्वारा कोई भी नोटिस, कोई भी सम्मन या कुछ किया जाता है उसको मना नहीं कर सकते। इसमें उन्होंने ये भी कहा है कि अगर prevention of money laundering act के तहत आप नहीं आते तो section 63 clause 4 PMLA का, इसमें यह व्यवस्था दे रखी है कि व्यक्ति के खिलाफ इसी बात का मुकदमा चलाया जा सकता है कि वो हमारे नोटिस पर आए नहीं। बात ठीक है। तो ED कहां मुकदमा चलाएगा? ED ने 8 सम्मन किए, कहां मुकदमा चलाएगा? उसने पहले 3 सम्मन किए, नहीं आ पाए, फिर उसने 3 सम्मन किए, नहीं आ पाए, फिर आपको 2 सम्मन किए हैं, यानी कि टोटल अभी तक 8 सम्मन केजरीवाल को हुए हैं। सिर्फ ED पूछताछ करना चाहती है, कुछ उसके प्रश्न हैं उनके जवाब चाहती है। अरविंद केजरीवाल जी उसमें क्या कर रहे हैं, वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप हमें बताओ किस कानून के तहत। ये जो वो बात कह रहे हैं ये Cr.P.C के प्रावधान है, मैं मानता हूं Cr.P.C के प्रावधान है, लेकिन Cr.P.C सामान्य क्रिमिनल के मामलों में लागू हो रही है। प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग का अपना एक प्रोसीजरल मैकेनिज्म है। तो कानून Cr.P.C में समझने की बात यह है कि Cr.P.C कहाँ लागू होती है। Cr.P.C जो अभी फिलहाल जो Cr.P.C चल रही है उसके सेक्शन 4-5 में उसने बताया कि भाई कहाँ पर Cr.P.C लागू होगी और कहाँ पर। जब वो कहता है कोई स्पेशल प्रोसीजर किसी कानून का दिया हुआ है और स्पेशल प्रोविजन अगर प्रोसीजर अगर दिया हुआ है तो उसी प्रोसीजर से मुकदमा होगा, और अगर स्पेशल प्रोसीजर नहीं दिया गया है तो फिर Cr.P.C के तहत प्रोसीजर लिया जाएगा। जहां पर स्पेशल प्रोसीजर शांत है वहां पर भी Cr.P.C का सहयोग लिया जा सकता है। प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में तो उसने अपनी व्यवस्था कर रखी है, उसने कह रखा है कि भाई आपको फला फला सेक्शन के तहत नोटिस जा सकता है, वो जानकारी मांग सकते हैं, कोई भी मांग सकता है। ये तो बात बिल्कुल साफ है कि कोई अथॉरिटी है हमारे देश में, उस अथॉरिटी को अगर संशय है, सपोज मैं कहता हूं कि डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उसको संशय है तो वो नोटिस करके बुलाएगा आपको। मैं मानता हूं नगर महापालिका को संशय है, वो नोटिस करके बुलाएगा। और क्रिमिनल मामलों में जहां पर क्रिमिनल मामला आता है, जहां पर क्रिमिनल कानूनों में प्रोसीजर दिया हुआ है, उसमें तो उसको बुलाने का अधिकार है और उसके कॉन्ट्रावेंशन करने, करना खुद में अपराध है।
यानी कि ED ने जो आपको सम्मन दिए उन सम्मन पर आप उनके पास आए नहीं और आप Cr.P.C के सामान्य प्रावधानों के तहत उनसे उल्टा क्रॉस क्वेश्चन कर रहे हैं, वो आपको प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग में करने का अधिकार नहीं था, लेकिन आप कर रहे हैं क्योंकि आपके जो वकील रहे होंगे, आपके साथ जो लोग रहे होंगे, या तो उन्होंने सलाह गलत दी होगी या फिर जानबूझकर आप उसमें कुछ खेल कर रहे होंगे ताकि देश को दूसरा एड्रेस किया जाए और बात कुछ और करी जाए। देश को दूसरा एड्रेस मतलब कि हमने तो साहब उनसे पूछा कि क्यों बुला रहे हो, मुझे किस हैसियत से बुला रहे हो, मुझे ये मुझे वो, एफआईआर की कॉपी दो। इस बात को लेकर अरविंद केजरीवाल जी ने धारा 207 की एक एप्लीकेशन भी दे रखी है कोर्ट में। धारा 207 Cr.P.C ये कहती है कि किसी भी व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा चलाने से पहले, किसी भी व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा चलाने से पहले उसको पूरी कॉपी देनी पड़ेगी, आपको चार्जशीट की कॉपी देनी पड़ेगी और चार्जशीट में एफआईआर ये सब कुछ होगा। अभी चार्जशीट तो सबमिट इसमें हुई नहीं है, इसलिए 207 की एप्लीकेशन, ये भी एक भ्रम है। ये में बहुत सारे भ्रम जो पैदा हो गए हैं, जो जो मुझे लगता है कि नॉन लीगल लोगों को समझ में नहीं आएंगे, मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इन मामलों में ऐसा हो रहा है। तो section 63 clause 4 prevention of money laundering act के तहत धारा 174 Indian Penal Code के तहत मुकदमा चलाने का अधिकार है। यानी कि ED के सम्मन को जब आपने नहीं माना और उनकी, उनके पास उपस्थित नहीं हुए, विलफुली जानबूझकर उपस्थित नहीं हुए, तो ऐसी सिचुएशन में धारा 174 का, आईपीसी में धारा 174 का कॉन्ट्रावेंशन माना जाएगा। कॉन्ट्रावेंशन क्या है कि अगर कोई अथॉरिटी, लीगल ऑक्यूपाइड अथॉरिटी आपको बुलाती है और उसको बुलाने का अधिकार है, अगर आप उसके पास नहीं जाते हैं तो ये कानून का उल्लंघन माना जाएगा और इसमें एक माह तक की सजा के प्रावधान है। आप सम्मन पर, सम्मन उन्होंने दिए, आप आए नहीं, इसलिए उन्होंने क्या किया कि कोर्ट में जाकर एप्लीकेशन कर दी और कोर्ट में जाकर मुकदमा दाखिल कर दिया। किस बात का? Section 174 का मुकदमा दाखिल कर दिया। अब Section 174 का जो केस उन्होंने दाखिल किया, यानी कि कॉन्ट्रावेंशन मेरे सम्मन का, कोर्ट ने उस बात पर सम्मन कर दिया। अभी केस क्या है पता नहीं, अभी तो सम्मन सिर्फ इस बात का है कि ED ने आपको बुलाया और आप ED के सामने गए नहीं, आपने अथॉरिटी का उल्लंघन कर दिया, इस बात का केस डाल दिया। और कोर्ट ने धारा एक सौ नब्बे एक ए, वन नाइंटी वन ए, जिसमें कि सुओ मोटो कोर्ट को कॉग्निजेंस लेने का अधिकार है, उसने क्या किया कि इस केस को 200 में कन्वर्ट कर दिया। 200 का मतलब होता है कि Section 200 कंप्लेंट केस। तो उन्होंने क्या किया, धारा एक सौ नब्बे one A read with section 200 of Cr.P.C, section 174 IPC का केस है, section 63 4 prevention of money laundering act के तहत अधिकार है। अब कोर्ट ने आपको फिर सम्मन कर दिया। किस बात का सम्मन? कि मेरी अदालत में आकर बताओ कि आप ने ये अपराध एक सौ चौहत्तर का क्यों कर दिया, आप ED के पास गए क्यों नहीं? केजरीवाल जी के लोग उपस्थित हुए होंगे, मुझे पता नहीं है कि वो उपस्थित हुए कि नहीं हुए, मैंने तो केवल ऑर्डर देखा। तो केजरीवाल जी के वहां लोग उपस्थित हुए होंगे, वकील खड़ा हुआ होगा। अब क्रिमिनल केस का मामला है, Section 174 खुद में क्रिमिनल है। ऐसी सिचुएशन में ये, हालांकि मैं मानता हूं बेलेबल, बेलेबल होगा या नॉन बेलेबल है, मुझे पता नहीं, मैंने देखा नहीं, लेकिन एक महीने की सजा है तो बेलेबल ही होना चाहिए, बेलेबल होगा। ऐसी परिस्थिति में जहां बेलेबल मामला हो वहां पर क्या बेल लेनी चाहिए या ऐसे ही आप उसको डिफेंड करेंगे? तो देखिए, क्रिमिनल केस अदालत में अगर फाइल होगा, अदालत उस पर कॉग्निजेंस लेगी, सम्मन करेगी, तो आपको या तो जमानत लेनी पड़ेगी या फिर जेल जाना पड़ेगा। तो केजरीवाल जी ने एप्लीकेशन लगाई जमानत की, कौन से केस में? Section 170। अभी ED का केस नहीं है, वो शराब घोटाले का केस नहीं है, शराब घोटाले का केस कहीं और है। और ऐसे मामले में ED ने, ED की एप्लीकेशन पर कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए आपको बुला लिया। Section 191 ए में ED ने सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट लगाए कि हमारे पास पर्याप्त कारण है कि हम इनको बुलाकर पूछें, मेरे पास ये ये केस है, मेरे पास ये फैक्ट है। वो फैक्ट कोर्ट के सामने रख दिए, कोर्ट प्रेमा फेसाई उस पर सेटिस्फाई होगा। और कोर्ट सेटिस्फाई होगा क्यों नहीं? क्योंकि और हमें सुप्रीम कोर्ट में मनीष सिसोदिया की बात सुनते हुए उस समय ऑनरेबल जस्टिस संजीव खन्ना की अदालत में, जो कि नेक्स्ट चीफ जस्टिस हैं, उनकी अदालत में ये बात स्टैब्लिश हो गई कि 330 करोड़ या 320 करोड़ का कोई, कोई रिसिप्ट पाली गई, शराब घोटाला हुआ, प्रेमा फसाई ये बात पता लग गई कि वो 320 या 330 करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन पकड़ गया। कोर्ट से ये कहा गया कि भाई, कि भाई हमारे पास तो कुछ पकड़ा नहीं गया। ED ने कहा कि साहब इनके पास जो कुछ था, इन्होंने जो करप्शन किया वो चुनाव में खर्च कर दिया। तो चुनाव में किसने खर्च किया? चुनाव में खर्च करने वाली तो पॉलिटिकल पार्टी थी। तो फिर उन्होंने कहा पॉलिटिकल पार्टी को पार्टी क्यों नहीं बनाया जिसने खर्च किया ये पैसा? तो पॉलिटिकल पार्टी को पार्टी बनाना है। अब पॉलिटिकल पार्टी को पार्टी बनाने का मतलब यह हो गया कि अरविंद केजरीवाल उसके संयोजक हैं, संयोजक होने के नाते वो पार्टी बन गए, और संयोजक होने के नाते अगर अरविंद केजरीवाल जी पार्टी बन गए तो भैया ED तो उनको पूछ के बुला के पूछेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से भी उनको ये मिल गया, उन्होंने पार्टी बना दी, पार्टी बनाकर पूछ लिया। तो अब लोअर कोर्ट जिसमें एसीएमएम की अदालत में जो मामला गया, उस कोर्ट को क्या, क्योंकि मामला तो एस्टेब्लिश हो ही रहा है, सुप्रीम कोर्ट का मामला तो है ही, इसलिए केवल ED को कुछ फैक्ट रखने थे कि साहब ऐसा ऐसा मामला है, पॉलिटिकल पार्टी के संयोजक हैं और ये Delhi के चीफ मिनिस्टर हैं, चूंकि सरकार में घोटाला हुआ और पॉलिटिकल पार्टी ने खर्च किया, सरकार के मुखिया भी वो है, पॉलिटिकल पार्टी के संयोजक भी वही है। अब मुखिया और संयोजक दोनों अगर वही हैं तो तो बात तो बिल्कुल क्लियर है कि ऐसी परिस्थिति में उनसे पूछताछ तो होगी। उनसे पूछताछ के लिए सम्मन कर दिया, सम्मन पर वो अपनी अपनी गणित लगा रहे हैं, तो कोर्ट ने उनको बेल दे दी है और बेल डालकर डेट दे दी है, सिर्फ इस बात की कि ED का सम्मन आपने कॉन्ट्रावेन क्यों किया, जानबूझकर, जानबूझकर ED के सम्मन पर आए क्यों नहीं। अभी वो जो शराब घोटाले वाला मामला वो तो ED ही पूछेगी, कोर्ट नहीं पूछ रही, क्योंकि कोर्ट में कंप्लेंट केस वो वाला नहीं है, वो तो ED ही पूछेगी। इसलिए क्या हुआ कि इन्होंने एप्लीकेशन लगाई कि इसको डिसमिस कर दिया जाए, खारिज कर दिया जाए, कोई मामला नहीं बनता। कोर्ट ने कहा भाई सम्मन तो हुए हैं, विलफुली हुए हैं, रिसीव भी हुआ है, आपका बयान भी आया है, <coughs> तो ये तो कहा ही नहीं जा सकता कि सम्मन साहब सर्व नहीं हुआ, सम्मन तो सर्व हो गया। और सम्मन अगर सर्व हो गया तो आपका, आपकी ड्यूटी बनती थी कि आप उसमें जाते, आप उसमें गए नहीं, इसलिए सम्मन का डिसोबीडियंस तो बनता है और सम्मन का डिसोबीडियंस बनता है, लेकिन इस डिसोबीडियंस का जो मामला है उस मामले में हम तुमको जमानत देते हैं और अब जवाब लगाओ मेरी अदालत में कि भाई क्यों नहीं गए, सिर्फ ये बताओ क्यों नहीं गए, मामला क्या है वो छोड़ दो, क्यों नहीं गए ये बताओ। अब क्यों नहीं गए ये बताओ कि उसकी डेट डाल दी। तो अरविंद केजरीवाल जी ने क्या करना था, ये उसके तुरंत बाद इनकी, इनके लोग चले गए सेशन कोर्ट में, यानी कि अपीलिंग कोर्ट में, नेक्स्ट कोर्ट में। सेशन कोर्ट में इन्होंने कहा कि नीचे जो हमने खारिज करने की एप्लीकेशन लगाई थी कि केस डिसमिस कर दिया जाए, क्वैश कर दिया जाए, वो क्वैश नीचे वाली कोर्ट ने करने की बजाय हमारा केस को तारीख डाल दी और तारीख डालकर सुनवाई करने के लिए कह दिया और हमको साहब हमने हमें जमानत लेनी पड़ी। इसलिए इन दोनों ऑर्डर्स के खिलाफ वो चले गए सेशन और सेशन ने दोनों केसेस, दोनों, दोनों ऑर्डर को बरकरार रखा, यानी कि सेशन ने जो रिवीजन एप्लीकेशन डाली थी वो रिवीजन एप्लीकेशन डिसमिस कर दी। अब क्या होना था, लेकिन उन्होंने एक रिलीफ दे दी, उन्होंने रिलीफ, रिलीफ की बात कही, दी नहीं। ऑर्डर में क्या है, मैंने, मैंने सेशन वाला ऑर्डर मैंने नहीं देखा, लेकिन उसमें कोर्ट ने यह कह दिया कि श्रीमान जी आप वहां एप्लीकेशन करके, चूंकि एक महीने के की सजा का प्रावधान है इसमें, बहुत बड़ा केस नहीं है, इसलिए आप पर्सनल अटेंडेंस से मुक्ति पा सकते हैं, यानी कि पर्सनल अपीयरेंस से एग्जम्पशन की एप्लीकेशन लगा दीजिए, आप पर्सनली एग्जेम्प्ट हो जाएंगे, आपका वकील बताएगा आप क्यों नहीं गए अदालत के सामने, अब वो ED के सामने। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो फिर ठीक है, आप सिद्ध कर देते हैं क्यों नहीं गए। अब ये तो मामला मुझे लगता है कि एक महीने की सजा वाला भी बनता ही है, और एक महीने की सजा वाला मामला कंफर्म होता है यहां पर। इसलिए इसको ऐसे नहीं देखना चाहिए कि ED के केस में जमानत मिल गई, ऐसे देखना चाहिए कि इनको जमानत ED के सम्मन का कॉन्ट्रावेंशन करने के मामले में मिल गई। केस अभी बरकरार है, तारीख लगी हुई है। हालांकि क्वेश जो कोर्ट ने जो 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 इशू प्रोसेस कर दिया, नीचे वाली कोर्ट ने जिसमें ट्रायल चलना है, इशू प्रोसेस कर दिया, इशू प्रोसेस के साथ बेल ग्रांट कर दी, उसका उसकी जो खारजा की एप्लीकेशन है वो स्टे करने से मना कर दिया, केस को डिसमिस कर, वो क्वैश करने से मना कर दिया, अभी मतलब स्टे करने से मना कर दिया, लेकिन क्वैशिंग अभी क्वैशिंग के बाद वो सुनेंगे। फिर से मैं बताता हूं, नीचे लोअर वाले कोर्ट में ये मैंने पूरा बताया कि किस बात का मुकदमा है, 190 1 A section 200 174 63 4 of PMLA, 174 of IPC, धारा 190 1 ए ऑफ Cr.P.C, धारा 100, धारा 200 Cr.P.C, इनके तहत कोर्ट में कोर्ट ने संज्ञान ले लिया, संज्ञान लेके नोटिस कर दिया, नोटिस करके मामला सुन लिया कि आपने ED के सामने क्यों नहीं ले, यही एक अपराध है, खुद में अपराध है कि आप ED के सामने नहीं गए, या मेरे सम्मन बुलाए, मेरे सम्मन पर आप नहीं आओगे तो ये अपराध की कैटेगरी में आएगा, मुकदमा चलाएंगे। ED ED भी अथॉरिटी है, अथॉरिटी के जब उस पर नहीं गए तो मुकदमा चलाएंगे। लेकिन इन्होंने कहा कि साहब ये क्वैश कर दीजिए, उन्होंने क्वैश करने के बजाय डेट डाल दी, फलानी तारीख को आइए, हम इसकी पूरी सुनवाई करेंगे, और आप चाहें तो जमानत ले लीजिए, नहीं तो जेल में जाइए। जमानत ले ली उन्होंने इस एक महीने की सजा वाले केस में। जमानत लेकर ये कोर्ट में चले गए, रिवीजन कोर्ट में। रिवीजन कोर्ट में उन्होंने कहा कि साहब नीचे वाले क्वैश करने के बजाय उन्होंने केस को कंटिन्यू रखा है, क्वैशिंग की एप्लीकेशन डिसमिस कर दी, उसका रिवीजन कर दीजिए और हमारा मामले को क्वैश कर दीजिए। ये दो ऑर्डर हुए, इन दोनों को क्वैश कर दीजिए। ऊपर वाले कोर्ट ने कहा हम क्वैश नहीं कर सकते, अभी हम स्टे नहीं कर सकते, नीचे के नी, नीचे जो ऑर्डर हुआ है यानी कि नीचे में जो ट्रायल चलेगा उसको स्टे नहीं कर सकते, और हम आपकी क्वैशिंग एप्लीकेशन जो जो नीचे डिसमिस हुई है उसकी सुनवाई रिवीजन में कर लेंगे। हाँ, ये ज़रूर हम कह सकते हैं कि आप नीचे वाली कोर्ट में जिसमें आपने ED सम्मन को उल्लंघन करने का मामला है, उस कोर्ट में चूंकि एक महीने की सजा का है तो आप एप्लीकेशन लगा दीजिए कि आप पर्सनली प्रेजेंट नहीं होंगे और इसकी जगह पर आप, आप आपका रिप्रेजेंटेटिव आएगा। अब, अब मामला समझ में आया। ED, अभी ED का जो मामला प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग का वो अभी हुआ ही नहीं, अभी तो केवल सम्मन का मामला है। इसलिए ये भ्रम नहीं रखना चाहिए कि उनको बेल मिल गई है, ये भ्रम रखना चाहिए कि एक महीने के सजा वाले मामले में उनको बेल मिल गई है, और एक महीने की सजा वाले मामले में जो बेल मिल गई है उस मामले की अभी सुनवाई बाकी है। अगर जानबूझकर सम्मन का कॉन्ट्रावेंशन पाया जाता है तो अभी एक महीने की सजा तो ये होगी, एक महीने की सजा के बाद छूट कर आएंगे, छूट कर आने के बाद बाकायदा ED के सामने प्रेजेंट होंगे, ED अब चाहे तो गिरफ्तार कर लेगी, बच नहीं सकते। इसलिए इसके कानूनी पहलू को मैंने समझाने की कोशिश करी। हम शुरू करते हैं अब अपनी क्लास को कि आगे का चैप्टर कैसे शुरू होता है।